हेलो बच्चो आज हम लोग जो कहानी सुनने जा रहे हैं उसका नाम है चटनी तो कहानी शुरू करते हैं धनिया और लहसुन के बीजों के बीच बाते हो रही थी धनिया बोला दोस्त हम एक दिन बड़े हो जाएंगे लहसुन भी उसकी हां में हां मिलाई धनिया फिर बोला फिर हमारा मालिक हमें तोड़ कर घर ले जाएगा और खाने में इस्तमाल करेगा तभी लहसुन बोला पिल्कुल ठीक कहा तुमने एक दादी रोज यहां आती हैं और हमें प्यार से देखती हैं हां मैंने भी उन्हें देखा है धनिया ने जट से कहा सुना है दादी को धनिया और लहसुन की चटनी बहुत अच्छी लगती है सभी लहसुन और धनिया की नजर दादी पर पड़ी वे दोनों एक साथ बोले चटनी का मजा लेने दादी आ रही हैं तो बच्छो आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी अच्छी लगी आप लोगों ने धनिया और लहसुन की चटनी खाई है हाँ कैसी होती है अच्छी होती है